नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। देश में बेशक कोरोना का काल चल रहा हो, लेकिन बिहार पूरी तरह से चुनावी रंग में रंग गया है। चुनाव लोकसभा का हो या विधानसभा का, भागलपुर हमेशा से चर्चा में रहा है। इस बार भी शर्मा, पांडे और चौबे के बाद भागलपुर की राजनीति में राजेश वर्मा की एंट्री हो गई है। राजेश वर्मा परिचय के मोहताज नहीं है, अपने बेहतर कार्यों के बदौलत अपनी एक नई पहचान बनाई है और आज हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, सवालों से शुरुआत करेंगे और जब भागलपुर से जो है राजनीति मैदान में उतरना ही था तो फिर इतनी देरी क्यों?
ये देखिए, मुझे लगता है क्योंकि मैं एक गैर राजनीतिक परिवार से आता हूँ, तो यदि आप किसी बच्चे को सीधे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन कराएगा तो बच्चा संभाल नहीं पाएगा। इसलिए नर्सरी से शुरू किया जाता है ताकि उसका बेस एक बने और बेस बनने के बाद वो बच्चा आगे जाकर जो है एक बेहतर अपने भविष्य को कर सके और बेहतर किसी भी क्षेत्र में करके दिखा सके। तो क्योंकि गैर राजनीतिक परिवार से आता हूँ, इसलिए मैंने अपनी शुरुआत वार्ड पार्षद के चुनाव से की और उसके बाद डिप्टी मेयर का चुनाव। और मैं ये नहीं कहता हूँ कि मैंने अपने डिप्टी मेयर के कार्यकाल में पूरे भागलपुर को बदल दिया। मैं अपनी अच्छी और बुरी दोनों बातों को जानता हूँ और मानता भी हूँ, इसलिए मैं इसको पूरी तरीके से स्वीकार करता हूँ कि मैंने चीज़ों को इस तीन साल में बदल दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन मैं बाकी जनप्रतिनिधि, जवाबदेह जनप्रतिनिधि की तरह केवल अपने कार्यालय या अपने आवास पर पूरे कार्य कार्यकाल को काटने का काम नहीं किया, मौन रहकर देखने का काम नहीं किया, जहां गलत लगा वहां आवाज़ बुलंद करने की काम की, हर बार एक प्रयास किया। मेरा ओहदा ज़रूर छोटा था, लेकिन इस छोटे ओहदे में जितना मुझसे हो पा रहा था मैंने करने का काम किया और आगे भी करूँगा। देखिए, हार और जीत ये तो जनता तय करती है, लेकिन अपने ईमानदार प्रयास के साथ यदि मैंने जनता के बीच जाकर जब सरकार या प्रशासन के तरफ से कोई काम नहीं हुआ तो बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हम लोगों ने अपने निजी स्तर से, युवाओं के मदद से, युवाओं के सपोर्ट से करने का काम किया। तो मुझे लगता है कि इन तमाम चीज़ों को देखकर आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी ने मुझे ये एक बड़ी कह सकते हैं मेरी मेरे जीवन की एक बड़ी उपलब्धि है कि उन्होंने इतना विश्वास जताया और भागलपुर से मुझे सिंबल देने का काम किया उन्होंने।
एक बातें जो है सामने उभर कर आती है कि भाजपा और लोजपा के बीच जो संबंध है वो चिराग राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं लोजपा के चिराग पासवान जी, उन्होंने क्लियर कर दिया था कि भाजपा के अगेंस्ट लोजपा चुनाव नहीं लड़ेगी, लेकिन फिर भागलपुर से हमको लगता है ये पहला सीट होगा शायद भागलपुर।
नहीं देखिए, शुरू बहुत पहले दिन से चिराग पासवान जी ने कहा था कि हम 143 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। 143 सीटों पर इसीलिए उन्होंने कहा था कि 122 सीटें तो जेडीयू की थी जहां जेडीयू लड़ती, इसके अलावा जो 20-21 सीटें हैं वहां पर जितने ऐसे लोक जनशक्ति पार्टी के प्रत्याशी हैं जो बहुत अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत बेहतर काम कर चुके हैं या कर रहे हैं और जिनकी संभावना है कि वो चुनाव निकाल सकते हैं, वो मजबूत दावेदार हैं। उन जगहों पर, कुछ जगहों पर उन्होंने पहले से चिन्हित करके रखा था कि उन जगहों पर पार्टी जो है वो मैदान पर उतारेगी अपने कैंडिडेट को। भागलपुर के विषय पर थोड़ा उनके लिए निर्णय लेना मुझे लगता है थोड़ा कठिन था, क्योंकि यहाँ पर कई नामों की बातें हो रही थी, बड़े-बड़े नामों की भी चर्चा हो रही थी। लेकिन उसके बाद आदरणीय चिराग पासवान जी ने, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने यहाँ पर उनको जो फीडबैक मिला, जो हमारी हमारे बारे में उनको जानकारी मिली या बाकी जो चीज़ें हैं उन पर उन्होंने ये विश्वास जताया, मैंने भी उनको ये विश्वास दिलाया कि भागलपुर के लिए मैंने हमेशा बेहतर करने की कोशिश की है, यहाँ के युवाओं का साथ है और आपके मार्गदर्शन से हम लोग इस सीट को निकाल सकते हैं और इसी विश्वास पर उन्होंने मुझे ये मौका दिया है और मैं पूरी कोशिश करूँगा। और जनता इस बार जो है वो जात पात धर्म मजहब से ऊपर उठकर, पार्टी स्तर से ऊपर उठकर यदि सही में डेवलपमेंट चाहती है, यदि लोग, कई लोग इस तरह की बात भी करते हैं कि राजेश वर्मा जो है वो किसी पार्टी के लोगों को हराने के लिए आया है, तो राजेश वर्मा हराने ज़रूर आया है, लेकिन किसी पार्टी के लोगों को हराने नहीं आया। हराने उन मुद्दों को आया है जिन मुद्दों पर ये बार बार रोटियां सेक कर चुनाव लड़ते हैं। हराने आया हूँ उन मुद्दों को जो भोलानाथ पुल का आश्वासन सालों साल ये देते हैं, उस मुद्दे पर हराने आया हूँ जो माताएं बहनें जो कई किलोमीटर तक दूर जाकर पानी लेकर आती हैं, उन मुद्दों को हराने आया हूँ। मैं बात कर रहा हूँ हराने की उन मुद्दों को कि जहाँ पर एक वेंडर, फुटकर विक्रेता बहुत मेहनत से अपनी रोटी रोजी करने का काम करता है और किस तरीके से जो है प्रशासन का डंडा चलता है, अफसरों की जेसीबी चलती है और रातों रात उनकी जमा पूंजी जो वो ख़त्म होती है। मैं उन मुद्दों को हराने की बात करने आया हूँ जो शहर के बहुत बेसिक मुद्दे हैं, जिस बुनकर के कारण पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भागलपुर की पहचान है। आज उन बुनकर समाज के लोगों को जो उनके ऊपर कमर्शियल टैक्स लगा दिया गया है, एक छोटे घर में वो अपने बुनकर का भी काम करते हैं, रहने का भी काम करते हैं, शौचालय भी उसी में है, और उसके ऊपर कमर्शियल टैक्स लगाना, उसके कई सारी ऐसी मांगे हैं जिसको नज़रअंदाज करके और धीरे धीरे आज देखिए क्या हुआ, कहीं ना कहीं भागलपुर सिल्क सिटी की जो वो रौनक थी वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो ये जवाबदेही है स्थानीय जनप्रतिनिधि की सदन में इस बात से आप अपनी शहर की समस्या को गुंजाने का काम करें कि मेरे शहर की समस्याएं क्या हैं। तो मुझे लगता है कि इन सभी बहुत सारे और भी बहुत सारे मुद्दे हैं जिस पर आ, मुझे लगता है कि मैं पूरे मजबूती के साथ चुनाव लड़ूंगा और बाकी मुझे पूरा विश्वास है कि जनता ने मुझे पहले भी बहुत प्यार दिया है, युवा साथियों ने प्यार दिया, आगे भी देंगी।
लोग सर इस बात को लेकर कंफ्यूजन में है कि वर्मा की लड़ाई शर्मा से है या फिर पांडे से है।
नहीं, देखिए बिल्कुल स्पष्ट है, मेरी लड़ाई ना मैं वर्मा से, शर्मा से कह रहा हूँ, ना मैं पांडे से कह रहा हूँ, ना मैं किसी अन्य लोगों से कह रहा हूँ। मेरी लड़ाई मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, मेरी लड़ाई उन लोगों से है जिन लोगों ने जनता के विश्वास को ठगने का काम किया है। मेरी लड़ाई उस सोच से है जो सोच केवल एक जाति या धर्म के आधार पर सीमित है। मेरी लड़ाई उन लोगों से है जिन्होंने लोगों को सिर्फ आश्वस्त करने का काम किया है, ना कभी आवाज़ बुलंद की उनके लिए और ना कभी अपने कार्यकाल में, पूरे कार्यकाल में बाहर निकले। तो मेरी लड़ाई किसी व्यक्ति विशेष से नहीं है, मेरी लड़ाई एक सोच से है। और मुझे लगता है कि आज का नौजवान भी उसी लड़ाई का हिस्सा बनना चाहता है जहां पर जात पात धर्म मजहब पार्टी से ऊपर उठकर जो आपके लिए काम करता है उसके साथ आप पूरे मजबूती के साथ चलने का काम कीजिए। और मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ें मैं पहले कई युवाओं से मुझे सीखने की सीखने को मिली है। एक चीज़ जो मुझे बहुत पसंद आई वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी से कि उनके सानिध्य में जितना भी वक्त मैंने गुजारा है उसमें ये चीज़ बहुत बेखूबी करीब से सीखने का मौका मिला कि यदि आप नौजवान हैं और आप युवा हैं और यदि गलत चीज़ों को आप बर्दाश्त कर रहे हैं तो फिर आपके नौजवान या युवा होने पर लोगों को संदेह होना चाहिए। इसलिए यदि आप सच में नौजवान हैं, आप युवा हैं और आपने सामने कुछ गलत होता हुआ देख रहे हैं तो उसको बदलने की ताकत और हिम्मत रखिए। तो उसी एक सोच के साथ और अपने आदरणीय राष्ट्र अध्यक्ष जी के एक विज़न के साथ हम लोग आगे बढ़े हैं, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट। उसमें एक छोटी भूमिका भागलपुर से यदि मैं जीत कर जाता हूं तो अदा करूंगा और ये विश्वास दिलाता हूं भागलपुर शहरवासियों को भी कि तीन साल, चार साल या पंद्रह साल के कार्यकाल मौन कार्यकाल से बेहतर है दो साल, एक साल का कार्यकाल जिसमें आवाज़ शहर की समस्या सदन तक गूंजने का काम हो, वैसे लोगों को जिताकर भेजना चाहिए।
युवा हैं और खासकर युवाओं की भागीदारी के बारे में आपसे जानना चाहेंगे कि राजनीति में और खासकर देखा जाए तो पार्टी विशेष मायने नहीं रखता, एक नज़दीकी जनप्रतिनिधि अपने क्षेत्र के विकास के लिए बेहतर काम करते हैं। अगर वो जनप्रतिनिधि युवा हो और शिक्षित हो तो फिर सोने पे सुहागा है। हम आपसे जानना चाहेंगे कि राजनीति में युवाओं की भागीदारी कितनी अहम है।
देखिए, जैसे जैसे लोगों का नेता या जनप्रतिनिधियों के ऊपर विश्वास कम होता जाता है और जैसे जैसे जनप्रतिनिधि चुनाव, बहुत सारे ऐसे जनप्रतिनिधि हैं जिनके ऊपर कई तरह के आरोप हैं, जिनके ऊपर कई तरह के मुकदमे हैं और उसके बाद भी वो व्यक्ति चुनावी मैदान पर उतरता है और वो चुनाव जीत कर जाता है, तो कहीं ना कहीं आम लोगों के बीच में एक भय का माहौल रहता है कि उस जनप्रतिनिधि के समक्ष अपनी समस्या को कैसे रखें। और जब हम एक विद्यार्थी यदि अपने शिक्षक के पास समस्या या अपनी पढ़ाई की जानकारी लेकर इसीलिए नहीं जाए क्योंकि मेरा शिक्षक हमको मारता है, तो वो बच्चा कभी बेहतर कर ही नहीं सकता है। तो मुझे लगता है कि आज का नौजवान जो बेहतर पूरे सिस्टम को बेहतर करना चाहता है, उसके अंदर से पहले वो डर खत्म करना होगा कि यदि हम भी इस पार्ट का हिस्सा बनेंगे, यदि हम भी राजनीति का हिस्सा बनेंगे तो कहीं मेरे साथ गलत नहीं हो जाए। तो मुझे लगता है कि इस चीज़ को सुनिश्चित करने के लिए कि नौजवान और युवा साथी भी राजनीति का हिस्सा बने, शिक्षित पढ़े लिखे नौजवानों को राजनीति के मुख्य धारा में आना चाहिए। और ये काम हमारे आदरणीय राष्ट्राध्यक्ष चिराग पासवान जी ने किया। हम जैसे, मुझे लगता है कि पहले फेज़ में भी यदि आप देखेंगे जिसमें उन्होंने बयालीस लोगों को सिंबल दिया है, उसमें आप एक गौर फरमाइए तो उसमें आप देखेंगे दस से पंद्रह ऐसे नौजवान लोग हैं जिन्हों जिनको आदरणीय राष्ट्र अध्यक्ष जी ने जो है मौका दिया है। तो मुझे लगता है एक सोच का एक बदलाव की ओर जो है एक बड़ी सोच है जिसमें युवाओं को पूरे मजबूती के साथ राजनीति में भागीदारी देने का काम वो करने जा रहे हैं और मैं इसके लिए उनको कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ।
आखिरी सवाल होगा और कम शब्दों में हम जवाब चाहेंगे कि खेल का मैदान हो या फिर राजनीति का, हार जीत लगा रहता है, एक सिक्के का दो पहलू है वो। तो इस बार के चुनाव में अगर आप जीत जाते हैं तो आपके क्या वादे रहेंगे, या फिर जो समस्या वर्षों से चली आ रही है शहर की, भोलानाथ पुल जाम की समस्या, हवाई सेवा, क्या ये सारी प्राथमिकताएं आपकी रहेगी या फिर ये आप वादे भी करेंगे कुछ?
देखिए, पहले तो हम लोगों को अपनी प्राथमिकताएं तय करनी होगी। हमारी प्राथमिकता फ्लाईओवर बना देना, हमारी प्राथमिकता एयरपोर्ट बना देना, इन सभी चीज़ों से ऊपर उठकर पहले हमको अपनी प्राथमिकता तय करनी होगी। अभी पहले हमारी प्राथमिकता है कि उन साठ फीसदी लोग जो आज भी घर से बाहर निकलकर पानी लेकर आ रहे हैं या जिनके घर तक स्वच्छ पेयजल नहीं पहुंच पा रहा है, उस उन परिवारों को शुद्ध पेयजल आपूर्ति हो, पहली प्राथमिकता यह होनी चाहिए। दूसरी प्राथमिकता जो दक्षिणी क्षेत्र है, जो मुझे लगता है कि कई दशकों से विकास से पूरी तरीके से अवरुद्ध रहा है, चाहे वो भोलानाथ पुल की बात हो, चाहे वहाँ पर भोलानाथ पुल से लेकर शीतला स्थान तक आप देख सकते हैं दोनों तरफ जो नाले की स्थिति है उसकी बात हो, चाहे आप जल जमाव की स्थिति आप देखें, तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं दक्षिणी क्षेत्र के जिससे शहरवासियों को निजात दिलाने की आवश्यकता है, जो मूलभूत चीज़ें हैं। फिर आप यदि देखेंगे तो पूरे शहर के ड्रेनेज सिस्टम को दुरुस्त करने की आवश्यकता है। फिर आप देखेंगे जिस तरीके से हमने अपने कार्यकाल में सी टी एस मैदान के पास वेंडिंग जोन देने का काम किया और लगभग डेढ़ सौ ऐसे परिवार जो रोड पर सब्जी बेचते थे, फल बेचते थे, जिनको हमेशा डर और भय रहता था कि प्रशासन का डंडा चलेगा और हमारी सारी दुकानें उजड़ जाएगी, उनको हम लोगों ने दुकान देने का काम किया। मेरी प्राथमिकता होगी कि उन गरीब तबके के लोगों के लिए हम लोग जगह जगह पर वेंडिंग जोन बनाने का काम करें, उनको हम लोग उसी तरीके से सुनिश्चित करने का काम करें ताकि वो सुबह अपनी दुकानदारी करे तो उसको शाम में इस बात का भय नहीं हो कि शाम में मेरे साथ क्या होगा। वो पूरे आज़ादी के साथ, पूरी मजबूती के साथ अपनी दुकानदारी करे। हम लोग जितने भी ऐसे वर्ग हैं, चाहे वो रिक्शा चलाने वाला हो, चाहे वो ठेला चलाने वाला हो, चाहे ऑटो चलाने वाला हो, आज जो शहर में ट्रैफिक के सिस्टम है, आज जो पार्किंग की व्यवस्था है, उन सभी विषयों पर उनके लिए हम क्या बेहतर कर सकते हैं, उनको कैसे हम एक एक रोड मैप के तरह ब्लूप्रिंट तैयार करके उन सभी लोगों के लिए कैसे हम लोग एक बेहतर विकल्प निकाल सकते हैं, कैसे एक सिस्टमेटिक तरीके से ट्रैफिक सिस्टम हो सकता है हमारा, उस पर बात हो, किस तरीके से हम जो है आज आप ये देखिए उल्टा पुल के नीचे की स्थिति आप देखिए जो सब्जी मंडी वाला है, मैं डिप्टी में रहते हुए और वहाँ का पार्षद रहते हुए मैंने कई बार पत्राचार करने का काम किया, कई बार अफसरों से लड़ाई हुई, कई बार इस मुद्दे पर हम लोगों की बहस हुई, यहाँ तक कि माननीय मुख्यमंत्री तक हम लोगों ने पत्राचार करने का काम किया। लेकिन कहीं ना कहीं यदि आप अकेले और अगर आपका छोटा ओहदा डिप्टी मेयर एक वार्ड पार्षद से ज़्यादा हैसियत नहीं है, क्योंकि साइनिंग अथॉरिटी मेयर होती है, नगर आयुक्त होते हैं, लेकिन बावजूद उसके एक भी ऐसा मुद्दा शहर का बता दे जिसमें यदि डिप्टी मेयर साहिबा मौन रही, नगर विधायक मौन रहे, शहर के सांसद मौन रहे, तो राजेश वर्मा मौन रहा हूँ। मैंने हर मुद्दे को मजबूती से उठाने का काम किया है और यहाँ भी नहीं, मैं आगे भी आपको ये वचन देता हूँ कि यदि इस पाँच साल में, आगामी पाँच साल में मैं इन मूलभूत समस्याओं से लोगों को निजात नहीं दिलाऊंगा तो मैं जीवन में कभी चुनाव नहीं लड़ूंगा, ये भी आश्वस्त करके जाऊंगा। मेरे लिए राजनीति कोई मेरी, मेरे जीवन में आ, कोई विधायक बन जाना मेरे जीवन का लक्ष्य नहीं है। मेरे पास या मेरे आ, परिवार के लोगों का इतना आशीर्वाद और स्नेह हमेशा मुझे है कि मैं एक बेहतर ज़िंदगी जी सकता हूँ। लेकिन उस बेहतर ज़िंदगी को छोड़कर यदि मैं चाहता हूँ कि कुछ बेहतर शहर के लिए कर सकूँ तो मेरी प्राथमिकता यही है कि शहर को मूलभूत समस्याओं से निजात मिले और एक बेहतर उभरता हुआ भागलपुर हो। इसके लिए लड़ाई लड़नी होगी, बैठ के और सुस्ती में अपने कार्यकाल को पूरा करना ये लोग देखते आए हैं। अब लोगों को कुछ नया देखने की आवश्यकता है। मुझे लगता है कि ये मैं दिखाने का काम करूंगा।
राजेश वर्मा को लोग क्यों वोट करें?
राजेश वर्मा को लोग इसलिए वोट करें क्योंकि राजेश वर्मा जब एनडीए में था, सरकार के साथ थे, जब हम भाजपा में थे या हम अदर एनडीए के सहभागी रहे, तब भी पानी का मुद्दा हुआ तो राजेश वर्मा इक्यावन वार्ड में शहर के लोगों के साथ मिलकर धरना देने का काम किया, विरोध दर्ज तक करने का काम किया। जो गलत होगा उसको राजेश वर्मा गलत कहेगा, जो सही होगा वो सही कहेगा। चाहे हम किसी दल के साथ रहें, मेरी प्राथमिकता सबसे पहले मेरा शहर और मेरे शहर के लोग हैं। और मैंने कभी भी यदि किसी की भी सरकार रहे, चाहे हमारे संग, हमारे आ, सरकार रहे या हमारे विपक्ष की सरकार रहे, मैं हमेशा अपनी बात को उतनी मजबूती के साथ अपने शहर के लोगों के लिए उठाता कल भी आया हूँ और आने वाले कल में भी उठाता रहूँगा। इसीलिए मुझे लगता है कि मौन रहने वाले और पाँच साल तक गौन रहने वाले ऐसे जनप्रतिनिधि को चुनने से बेहतर है ऐसे जनप्रतिनिधि को चुने जो कम से कम आपके लिए यहाँ से लेकर सदन तक आवाज़ उठाए और आपके लिए लड़ाई लड़ने का काम करे।
बिल्कुल, तो हमारे साथ थे राजेश वर्मा जी और मैं भी चाहूँगा कि आप जो है लोकतंत्र के इस महापर्व में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें और अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर अपने मतों का प्रयोग जरूर करें।